दोस्तो गर आप भी चाहते हैं कि भारती टीम दूसरे T20 मैच में जीत हासिल करे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा दोस्तो पहले T20 में बारिश के विवधान के बाद क्या दूसरे मैच में भी बारिश बिगाड़ेगी खेल या फिर भारती टीम दिखाएगी अपना असली खेल जेहां दोस्तों भारत और साउथ अफरीका के बीच T20 सीरीज का पहला मैच बारिश के चलते रद हो गया जिसके बाद अब दूसरे T20 मैच भी बारिश के संकट में खेला जाने वाला है तो अखिरकार भारत और साउथ अफरीका के बीच दूसरे T20 मैच कब और कहां पर होगा यह तो आपको बताएंगे इस साथ में दूसरे T20 मैच के अंदर मौसम का क्या हल रहने वाला है इस बारे में हम आपको बताने वाले हैं तो सब को जानकारी हासल करने के लिए वीडियो को पूरा एंट तक जरूर देखेगा लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है सुरी कुमारे आदो और शोमनगिल में कौन है भारती टीम का सबसे खतरनाग बल्ले बाज अपनी राह में नीचे कमिन बॉक्स में जरूर दे दोस्तों जैसा की आपको पता है भारत और साउथ अफरीका के बीच 3 मैच की T20 सीरीज कहली जा रही है आली में भारती टीम ने ऑस्टेलिया के खिलाब 5 मैच की T20 सीरीज में जीत हासल की थी ऐसे में अब साउथ अफरीका के खिलाब 3 मैच की T20 सीरीज 10 दिसमबर से प्रारम हो चुकी है जहाँ पर पहला मैच डर्बन के किंग्समीट क्रिकट स्टेडियम पर खेला गया था जसमें बिना किसी टॉस के मैच को रद्द करना पड़ा ऐसे में अब दूसरे मैच के तैयारी जोरु शोरों से शुरु हो चुकी है तो आइए साउथ अपरिका के खिलाद दूसरे T20 मैच के बारे मंचर्चा करते हैं दोनों टीमों के बीच हेट टो हेट वांकडों की बात कि जाए तो दोनों टीमों के बीच 25 मैच खेले गए जसमें भारती टीम ने 13 मैच और वहीं साउथ अपरिका की टीम ने 10 मैच में जीत दर्ज की है इसके लावा दोनों टीमों के बीच साउथ अफरीका के धर्ती पर आठ मैच खेले गए हैं जहाँ पर भारत ने पांच मैच में जीत हासिल की है इसके लावा दो मैच में साउथ अफरीका के टीम ने शांदा जीत हासिल की है दोस्तो भारत और साथ अपरिका के बीच दूसरा टी-20 मैच कुबरीह शहर के जॉर्ज पार्क क्रिकेट स्टेडियम पर होने वाला है क्योंकि शुरुआती ओबरो में तेज गिनमाजों की गेन काफी स्टेज होती है और जैसे जैसे खेल आगे बढ़ता है पिच बल्ले बाजों के अनकूल हो जाती है और यहां के और फिट काफी तेज है जो बल्ले बाजों को काफी करती है वह बल्ले बाज जो पिछ पर समय देकर खेलते हैं वरान बना सकते हैं अगर पिछ पर स्पिन गिनबाजी की बात की जाए तो स्पिन गिनबाजों को कोई खास मदद नहीं मिलती लेकिन दूसरी पारिम पेश धीमी हो जाती है जिसके चलते वाले दिन मौसम की बात करें तो मैच के दिन दौराण अपमान 18 डिग्री सलसेस रहने वाला है जिसके चलते तेज गनवाजों को काफ़ी जादा मदद मिलेगी हाला कि मैच के दर्मियान बारिश के सम्भावन दिखाई दे रही है जिसके चलते बारिश के आने कि सम्मावना 95-95 प्रतिश्यत तक है एसम जो भी कप्तान टॉस जीतेगा वे टॉस जीत कर पहले गेंदबाजी करने का फैसला करेगा और मैच के शुरू होने के समय से एक या डीर घंटे तक बारिश का काफिस आया है जिसके चलते मैच डेरी से शुरू हो सकता है साथ में एक घंटा मैदान को सुखानिम भी लग सकता है तो ऐसे में भारत और साउथ अफरीका के बीच दूसरा टी-20 मैच बारिश के कारण रद भी हो सकता है अगर रद नहीं होता है तो कम से कम 6 ओवर कमैस तो आपको डेखने को मिलने ही वाला है दोस्तो दोनों टीमों की बीच प्लेइंग 11 के बारे में बात करें देने वाली है और मंदकरा में कप्तान सूरी कुमार आदो विकट की पर बल्लेबाश ट्रेयस अईयर के साथ रिंकू सिंग को खेलने का मौका मिलेगा इसके लावा आल राउंडर के रूप में रवीन जड़ेजा को खेलने का मौका मिलेगा मैं गिन्बाज के तोर पर कुल्दी पियादों को शामिल किया है तो इसके लावत तेज गिन्बाजी में मौमद सिराज, अरश्रीप सिंग और मुकेश कुमार को शामिल किया है तो ऐसे मैं बिन 11 खिलाड युक साथ 12 साउथ अफरी का कोहराने उतरेगा दोस्तो भारत और साउथ अफरीका पीच तीन मैच की टी ट्वेंटी सिरीज का दूसरा टी ट्वेंटी मैच 12 दिसम्मर को कूबरे शेयर के सेंट जॉर्ज स्टेडियम खेला जाने वाला है जो भारत के समय नुसार रात को साड़े 8 बजे से प्रारम होगा और इसकी लाइब कबरे जाट बजे प्रारम हो जाएगी वही टॉस का समय 8 बच के 10 मिनट पर रहने वाला है इसका लाइब कबरे जाब टीवी पर स्टार स्पोर्स नेटवर्क पर देख सकते हैं जसके लिए दोनी टीम तियारी मलग चुकी है आसे में तियारी को मजबूत करने के लिए भारती टीम ने साउट अफरीका से एक अभ्यास मैच खेलाई रहतराजगायकवार के साथ मिल कर टीम को समाला लेकिन रहतराजगायकवार पहले ही ओवर में दुरन बना कर पवेलिन को लौट गये और दूसरी तरब से बल्ले बाजी कर रेशियो मनगिल ने तुफानी बल्ले बाजी करते हुए 25 गिन पर अपना अरदशे तक पूरा किया 30 गिन पर 62 तरण मारा एक बाद लबी डबलू के शाओ महराज की गिन पर होकर पवेलिंग को लोट गया इसके बाद बल्ले बाजी करने के लिए शुरे से यह राये जो दो और अन्मना करा उठ हो लेकिन उसके बाद कप्तान सुरी कुमारी आदो ने टीम को समाला और इस दोरान कप्तान सुरी कुमारी आदों ने तुफानी बल्ले बाजी करते हुए मातर 20 गिन के अपना अरद शुरे तक पूरा कर लिया और 25 गिन पर 67 रन की पारी खेलने के बाद इन्हों ने विकट कीपर कहा तो कैच आउट होकर अपना विकट लूंगी की गिन पदे द आई साउथ अफरिका की टीम को भारती के इन्वाज होने काफे जादे परिशान किया जहां पहले ओवर में मौहमाद सिराज ने दो बड़े विकट लिया लेकिन दूसरे तरब से बैतरी इन्वाजी कर रहा है अर्शिदीप सिंग ने एक ओवर के अंदर तीन विकट लेकर साउथ अफरिका की कमार ही तोड़ दी जहां पर उन्होंने कप्ताल माकम के बाद एन्रिक क्लासियन और डेविड मिलर को पवेलिंग रास्ता दिखा है अतना है नहीं उन्होंने जाते जाते अंतिम ओवर के अंदर अपने अंतिम बले बाज लोगी को दो रन पर अलबे की तरफ से रिंकु सिंग ने मैदान के चारों तरफ जख्या और चौकों की बारिश करते हुए तेहल का मुचा दिया आपको बता दे इस मैच में भारती टीम ने टॉस जेत कर पहले बले बाज़ी करने का फैसला किया लेकिन 15 रनों के स्कोर पर पावर प्ले के अंदर भार और तूफानी अंदाज में बले बाज़ी करते हुए टीम को आगे ले जाने का काम किया जहां पर रिंकु ने अच्छी बले बाज़ी करते हुए अपना घाता चोके के साथ शाही अंदाज में खोला और इसी तरीके से आगे भी तूफानी बले बाज़ी जारी रखे इस द की परवाह ना करते हुए मैदान के चारू तरफ च्छक्या और चौकों की बारिश कर पूरे क्रिकेट जगत को अपना फैन बना लिया है इस दोरान रिंको सिंग ने बेहितरीन बल्लेबासी करते हुए बारे हुए उवर के अंदर गेंदबासी करने आए केशो महराज को अप प्रेश शमसी के सामने पहली 4-5 गेंदों पर चौके लगाए और फिर ओवर की अंतिम गेंदों पर छक्का लगाकर अपना शतक मात्र 35 गेंदों के अंदर पूरा खुर लिया हालांकि शतक लगाने की तुरंत बाद इन्होंने अपना विकेट भी दे दिया था और 35 गेंद में भी करने लगा है तो दोस्तों आपको क्या लगता है रिंकु सिंग दूसरे टी-20 मैच में भारती टीम के लिए शतक लगा पाएंगे या नहीं कॉमेंट में जरूर बताइए जीत कर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया जो गलत साबित हुआ क्योंकि भारती टीम इस मैच को जीत गए दरसल अफरीका की टीम के तरफ से पारी की शुरुआत करने के लिए रीजा हेंडिक्स और देवोन इन फरेरा मैदान पर आए और गिनबाजी की शुरुआत बहतरीन गिनबाजी करने के लिए अर्शदीप सिंग्ने जबरदस्त गिनबाजी करते वे रीजा हेंडिक्स को अपनी लहराती हुई गेंड पर विगट कीपर के हां तो दो रन बनान एक बात कैच आउट कराया इसके बाद बलेबाजी करने के लिए जिन्हों के साथ मिलकर बल्लेबाजी करते हुए आगे भी तुफानी अंदास से बहतर प्रदोशन करते हुए, साथवे ओवर के अंदर गेंबाज मुकेश कुमार को आड़े हाथ लिया, उनके सामने लगातार चार गेंबाज पर चार चार चौके दो गेंबाज पर दो चक्के लगा कर ओवर के अंदर 26 रन पर टोड़े हो दिखा दिया, कि वो इसी अंदास से तुफानी बल्लेबाजी करते हुए दिखाई देने वाले हैं, उनको विस्पोर्टक बैयाली सरन के स्कोर पर गेंबाज मुहमद सिरास की गेंबाज पर चारो खाने चित्त करते हुए क्लीन बोल्ड कर दिया, जिसके चलते अफ्रीका की टीम ने दस ओबर में 135 रन पांच विकेट की नुकसान पर बना दिये, इसके पाद बल्लेबाजी करने के लिए श्रेय सेयर मैदन पर आये और दूसरी तरब से बल्लेबाजी कर रहा है रितुराज गयकवार तुपानी प्रदोशन करने के लिए तयार थे, लेकिन इसी वीच दूसरी तरब से गिनबाजी करने के लिए आये, स्पिन गिंद मार्ज केशो महराज ने रितुराज गया क्वार्ड को भी पवलिंग का रास्ता दिखाया